जय सिया राम। आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई हो आपको। सभी लोग ये दीप उत्सव का दिव्य आनंद मना रहे होंगे, दिव्य उत्सव मना रहे हैं। कई लोगों के कंफर्म नहीं है, पता नहीं है कि दीपावली क्यों मनाई जाती है, किसके लिए मनाई जाती है। कई लोगों का प्रश्न आया कि दीपावली के दिन राम जी की पूजा होनी चाहिए, तो माता लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा क्यों होती है? तो देखिए, आपको पहले कंफर्म होना चाहिए कि जो भगवान राम के लिए मनाई जाती है दीपा, जो ये सोचते हैं उनके लिए विशेष बात है कि जिस दिन रावण मरा, भगवान राम उसी दिन अयोध्या वापस आ गए। क्योंकि अगर राम जी एक घंटा भी लेट हो जाते, चौदह वर्ष के बाद एक दिन भी शेष चला जाता, तो श्री भरत जी महाराज मर जाते राम जी के वियोग में। ये शास्त्र आज्ञा करते हैं, शास्त्रों में वर्णन भी है। लेकिन राम जी तुरंत रावण को मृत्यु दंड दिए, तुरंत रावण का उद्धार किया, तुरंत अयोध्या आ गए। और अगर राम जी आए अयोध्या, अगर अयोध्या वासियों ने राम जी के अगवानी के लिए दीप उत्सव किया होता तो उसी दिन मनाया जाता, लेकिन दशहरे के ठीक बीस दिन बाद दीपावली का दिव्य उत्सव मनाया जाता है। ऐसा क्यों? शास्त्र में वर्णन है, भागवत जी में वर्णन है कि दीपावली का वास्तविक जो कथा है, वास्तविक जो चर्चा है, वो समुद्र मंथन से प्रारंभ होती है। क्योंकि जब समुद्र मंथन हुआ, देवताओं और दैत्यों के बीच में जो समुद्र मंथन हुआ, उसमें अनेक अनेक रत्न निकले। उसी रत्नों में माता लक्ष्मी जी भी निकली, जो उनके हाथ में एक सुंदर सी माला थी। कई लोग वहां थे जो विचार किए कि हमारे गले में माला डालें, हमारे गले में माला डालें। दैत्य लोग भी यही विचार कर रहे थे कि हमारे गले में माला डालें, लेकिन माता लक्ष्मी किसी के गले में माला नहीं डाली। लेकिन भगवान विष्णु दूर खड़े थे और दूर खड़े भगवान विष्णु ने माता लक्ष्मी की ओर देखा भी नहीं। और जब माता लक्ष्मी ने नहीं देखा कि बताओ हमारे लिए इतने लोग चाह कर रहे कि हमें लोग माला डाले, लेकिन जो स्वयं सामने इतने साक्षात रूप में खड़े हुए उनके अंदर इच्छा नहीं हो रही कि हम उनके गले में माला डालें। बिना उनकी इच्छा के माता लक्ष्मी गई और माता लक्ष्मी ने भगवान विष्णु के गले में वरमाला डाल दिया। और उसी उत्सव के अनुसार, उसी कथन के अनुसार सभी वैष्णव परंपरा, सभी देशवासी भगवान विष्णु के विवाह के उपलक्ष्य में यह दिव्य दीपावली का दिव्य पर्व मनाया जाता है। इसलिए आप लोग शास्त्र के अनुसार प्रमाण के साथ जो दीपावली का उत्सव है, ये माता लक्ष्मी और नारायण के विवाह प्रसंग का उत्सव है। इसलिए माता लक्ष्मी के ही पूजन होता है, माता गणेश जी के, भगवान गणेश का पूजन होता है, भगवान विष्णु का पूजन होता है। इस दिन राम जी का पूजन नहीं किया जाता। इसका कारण यही है कि माता लक्ष्मी और नारायण का विवाह हुआ है। आप सभी को अगर यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर अवश्य करिए और आप सभी लोग इस दीपावली में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष पूजा कीजिए। आप सभी को पूरे देशवासियों को, जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, सभी को हार्दिक शुभकामनाएं दीपावली की। आप सभी को बधाई हो। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।